कौन है Mata Prasad Panday? अखिलेश ने बनाया नेता प्रतिपक्ष। चाचा शिवपाल को छोड़ उन्हें क्यों चुना? सपा चीफ अखिलेश यादव ने संसद बनने के बाद यूपी विधानसभा में खाली हुई नेता प्रतिपक्ष की सीट को आखिरकार भर दिया है। यूपी में 28 जुलाई से मानसून सत्र है, लेकिन उससे ठीक एक दिन पहले ही सपा प्रमुख ने Mata Prasad Panday को नेता प्रतिपक्ष का जिम्मा दिया है। अखिलेश ने ब्राह्मण चेहरे Mata Prasad Panday को ये पदभार देकर सभी को चौंका दिया है। पीडीए की बात करने वाले सपा चीफ ने एक ब्राह्मण चेहरे को जिम्मेदारी दी है। इससे पहले इस बात की अटकलें काफ़ी ज़्यादा थीं कि अखिलेश के संसद में जाने के बाद अब विधानसभा में चाचा शिवपाल उनकी भूमिका निभाएंगे, लेकिन सपा चीफ ने अलग ही प्रयोग कर दिया। बता दें कि Mata Prasad Panday की गिनती सपा के वरिष्ठ नेताओं में होती है। सिद्धार्थनगर के रहने वाले हैं और नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद कहा जा रहा है कि सपा चीफ के इस फैसले से जिले का गौरव और बढ़ गया है। नेता प्रतिपक्ष बने माता प्रसाद 2 बार के विधानसभा अध्यक्ष हैं, साथ ही 7 बार के विधायक भी। माता प्रसाद सिद्धार्थनगर जिले के इटावा विधानसभा क्षेत्र से 7वीं बार विधायक बने हैं। वह 2 बार प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष के साथ स्वास्थ्य और श्रम मंत्री भी रह चुके हैं। नेता प्रतिपक्ष बनाए जाने से समर्थकों में भी काफी हर्षोल्लास है। 31 दिसंबर 1942 को सिद्धार्थनगर के पिरैला गांव में जन्मे Mata Prasad Panday वर्ष 1974 में इटावा विधानसभा से पहली बार चुनाव लड़े थे। हालांकि उस दौरान वह हार गए थे, लेकिन संघर्षों के आदि Mata Prasad Panday डटे रहे और वर्ष 1980 की जनता दल की लहर में विधानसभा पहुंचने में कामयाबी हासिल की। हालांकि अब वह नेता प्रतिपक्ष की सीट की जिम्मेदारी संभालेंगे। आपातकाल के दौरान वह करीब 17 महीने जेल में भी रहे। माता प्रसाद हमेशा महिलाओं, दलितों, पिछड़ों और किसानों के मुद्दों को लेकर मुखर रहे हैं। उन्हें विपक्षी दलों में भी पसंद किया जाता है। नेता प्रतिपक्ष चुने जाने को लेकर माता प्रसाद का आखिर क्या कुछ कहना है, सुनिए।
और मैं हर संभव प्रयास करूंगा कि विधानसभा में जो इस सरकार की द्वारा उपेक्षित, वंचित लोग हैं, उनकी समस्याओं को हम उठावें। साथ ही जो समाज की कठिनाइयां हैं, दुश्वारियां हैं, चाहे वो बिजली के मामले में हो, चाहे कानून व्यवस्था के मामले में हो, चाहे अराजकता के मामले में हो, सारे विषयों पर हम यहाँ सरकार को घेरने की कोशिश करेंगे।
5 दिन का सदन है उसी।
अब हम लोग आग्रह किए थे कि भाई 5 दिन और बढ़ाओ। अब ये सरकार तय करती है कि हम कितने दिन चलावें। हम लोग कोशिश करेंगे कि आगे चले, जिससे सारी समस्याओं पर चर्चा हो सके।
सर, बैठक में क्या कुछ बातें हुई हैं? बैठक में अभी क्या कुछ बात हुई?
बैठक में सर क्या कुछ बातें हुई हैं, क्या मुद्दे रहे हैं?